अलो फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग तो ये है मेरी पिंक नाइट ब्लूमर बॉटर लिली जिसे मैंने आप सभी लोगों के साथ ही लगाया था तो अप्रेल के महीने में जब मैंने इसे फर्टिलाइस किया था तो ये देखिए इसकी हालत मेरे गार्डन में इसकी जर्नी कैसी बनी हुई है मेरे गार्डन में आज का विडियो इसी पर है तो ये देखिए दोस्तो इसकी growth मैं दीरे दीरे दिखा रही हूँ कि 15 दिन के बाद ही इस तरह से हो गई थी fertilize करने के बाद और ये पूरे एक महीने के बाद और ये मेरे water tank में water lily लगी हुई है one visa variety की ये day bloomer है और इसमें कुछ मेरी fishes भी है तो दोस्तो देखिए पूरे दो महीने के बाद fertilize करने के बाद मेरी water lily कितनी beautiful हो गई है और मैं wait कर रही हूँ इसका कि इसमें कब flowers किलेंगे और एक खुशकबरी है मेरी molly fish ने बच्चे दिये हैं ये देखिए कितने प्यारे-प्यारे से baby हैं बहुत सारे हो गए हैं तो ये